नमस्कार आईए जानते हैं लोगों से देश, कला और स्थिती के बारे में आपको क्या लगता है राष्ट के निर्माण में मीडिया की क्या भूमिका है? मेरा खयाल है एक बीडे हुए बच्चे को सुधारने के लिए जो भूमिका उसकी मा अदा करती है वही भूमिका वर्दमान में देश की मीडिया, सच मीडिया देश के विकास के लिए आदा कर रही है मीडिया का जो राष्टी निर्माण में भूमिका है तो एक तरह का प्रिटिक का जिकाम करता है आईना दिखाने का तो मेरे हिसाब से जब एक आईना हमारे सामने होता है तो हम अपने आपको बहतर बनाने की पूशिश करते हैं। तो मेरे से जब एक देश के सामने उसका आईना प्रशिद करता है तो देश सुचारू रूप से और अपने ही लोगों के बारे में काम करने के नए नहीं तरीके इचात करता है इससे राश्की निर्माट और बहुत तरीके से होता है। मीडिया अपने आप में एक साधन है नगर वो साध्य नहीं है। और समाज की मानसिकता वर्तमान और भ्विष्य को देखकर बनानी और वर्तमान को अच्छा सूंदर और आनंद में बनाना और वविषय की कल्पनाएं सुंदर करनी राष्ट हित में सोचना और वह सोच हर व्यक्ति के मन में डालना ये मीडिया का पर हो सक्ता है अगर मीडिया इस दाइट्व को निभाने में कहीं कमजोर लगता है तो समाज का दाहित हो है कि मीडिया को पकड़े और पूछे कि आपने ऐसा क्यों नहीं किया और समाज अगर पूछना प्रादम करेगा, समाज प्रतिक्रिया देना प्रादम करेगा तो नए भारत पुलूर उत्थान के प्रक्रिया में जो मीडिया की भूमिका होनी चाहिए वो केवल मात्र सिकारात्मक हो सकती है, निर्मान करने की हो सकती है एक वभिष्य के लिए युवाओं के मन में एक आशा और एक धीप जलाने की हो सकती है जिस के कारण से, जिस आशा के कारण से हर युवाओं और युवती जो है वो अपने राश्टर के निर्मान में लगे क्योंकि उसका व्यक्तिगत उदेश्य तो ऐसा ही होना चाहिए जो कुल मिलाकर राश्टर के हित में हो तो इन सभी विश्यों पर मिलकर हम सब चर्चा करेंगे लोक मंतन 2016 में लोक मंतन देश, कला और स्थिती के बारे में 12, 13, 14 नवेंबर 2016 विधान सभा भवन, भोपाल, मध्यपरदेश तो आप सभी का स्वागत है